नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। जातक के आने वाले हैं अच्छे दिन। अच्छे दिन से मेरा मतलब है प्रॉपर परफेक्ट अच्छे दिन। sachin pilot के सितारे चमकने वाले हैं। सिंह राशि के हैं, 100 बागी हो जाते हैं। गहलोत जैसे इसका फायदा उठाते हैं। भागवत से कुछ नहीं मिलता सिवाय इज्जत के। इनके पिताजी राजेश पायलट के पास भी इज्जत के सिवा कुछ ना बचा। सोनिया बहन ने हमेशा दूसरों पर भरोसा किया। बेचारी अहमद पटेल टाइप सलाहकारों के दबाव में थी और कोटरी के लिए एक विलेन जरूरी होता है जिसे दिखा दिखाकर आला कमान से फायदा उठाया जाता है। राजेश पायलट जीवन भर सच बोलते रह गए। 10 जनपद रूठा रहा। जातक पर पितृदोष हावी है, यानी पिता के लिए कर्मों का फल पहले चुकाना पड़ा है, लेकिन कौन सगा है कौन पराया धीरे धीरे गांधी परिवार को समझ में आने लगा। लिहाजा जातक के अच्छे दिन। बता दें कि sachin pilot की कुंडली सिंह लग्न और मिथुन राशि की है। मूलांक 7 जो सचिन को अच्छा वक्त बनाता है। लग्न से सूर्य, बुध और शनि स्थित है। एकादश भाव अर्थात लाभ स्थान में चंद्र, मंगल और गुरु की युति है। दशमेश शुक्र व्यय भाव में विराजमान है। राहु केतु क्रमशः दूसरे और आठवें भाव में मौजूद है। ये जो केतु है ना, ये डाउटफुल है। केतु का मूवमेंट देखिए जरा। अब आला कमान फाइनल करने वाले हैं तो गहलोत के अंगूठे में चोट लग गई। बंदा फटाफट व्हीलचेयर पर बैठा और ANI का कैमरा साथ लेकर अस्पताल पहुंच गया। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को मैसेज पहुंचा दिया, जल्दबाजी ना कीजिए, बाजी उल्टी पड़ सकती है। गहलोत को जादूगर यूं ही नहीं कहते। ये दरअसल पायलट की कुंडली में खेल रहे केतु की यही कारस्तानी है। जब जब राहुल ने पायलट को पुचकारा है या प्रियंका ने बहलाया है, 10 जनपद के कान में बैठा यही केतु है जो बाज नहीं आया है। ये केतु सारा मैनेजमेंट के लिए जिम्मेदार है। जरूर ये गहलोत से मिला हुआ है। बिना मिली भगत के पार्टी चेंज करने का प्लान गहलोत का आखिरी पता कैसे चला है। केतु ने फोन भी टैप करा दिया। इसी केतु की वजह से बेचारे सचिन को गहलोत ने देशद्रोही ठहरा दिया। जब मौका मिलता है गहलोत नकारा निकम्मा बोलने के बाज नहीं आता। बेटे वैभव के लिए रटे डायलॉग दोहराते हैं। वैभव का ख्याल कर सभी कहते हैं, घनी खम्मा हो महाराज, घनी खम्मा। ये भी सच है कि शनि की महादशा और मंगल की अंतरदशा ने आला कमान के खिलाफ बगावत के लिए उकसाया।
मंगल की वजह से सचिन ने उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री पद से गवाया। दरअसल जब जब कुर्सी पाने का मौका होता है, काल सर्प दोष हावी होता है। काल सर्प दोष भी मामूली नहीं। Pilot की कुंडली में सभी ग्रहों के राहु केतु की परिस्थिति में होने से कुलिक नामक काल सर्प योग का निर्माण हो रहा है, जो उन्हें जीवन अपेक्षित सफलता से वंचित करेगा। लगता है व्यंकार बनाकर ही छोड़ेगा। उन्हें सफलता प्राप्ति हेतु कठोर संघर्ष करना होगा। राहु की प्रत्यंत दशा की वजह से पिछला मौका खड़ा पड़ा था। सचिन को अब भी अपनी कुंडली में इन राहु केतु की तलाश करते रहना होगा। केतु तो कांड कर निकल गया, अब जातक की कुंडली में शनि की महादशा और राहु की अंतरदशा चल रही है। बट you know, जातक अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार सकता है, क्योंकि गोचर में षष्ठम भाव में सूर्य, बुध और राहु की युति की वजह इनमें विद्रोह की भावना प्रबल है और भड़क रही है। गहलोत का गेम भी यही है, मेहनत Pilot करता है, मेवा अशोक खाता है। इसमें आला कमान का क्या जाता है, लेकिन अशोक के चेहरे पर चमक उतर आई है। मतलब कि दशम भाव की बैठे ग्रहों की वजह से सचिन का सितारा चमक सकता है। ग्रहों के परिवर्तन के लक्षण पहले से दिखाई लग जाते हैं। छत्तीसगढ़ में टीएस बाबा की ग्रह दशा का असर राजस्थान में दिखाई देने लगा था। जो ज्योतिष भी नहीं जानते हैं वो भी sachin pilot की लॉटरी लगने की भविष्यवाणी करने लगते हैं। Pilot के यहाँ दरबारे भी बढ़ने लगे हैं। बेचारे सहदेव कब से ढाई ढाई साल समझौते का दावा करते रहे। भूपेश बघेल नाना नाना करते रहे, आखिर बाबा को इंसाफ मिला। इतना न्याय तो बघेल करने को तैयार थे, लेकिन टीएस सिंहदेव के सितारे में बदलाव अब आया। अब Pilot के लिए भी वही ग्रह युति लेकर आया। जुलाई महीने में दशम भाव के ग्रह sachin pilot के लिए राजयोग बना रहे हैं। ग्रह योग से ज्यादा राजनीति बता रही है कि Pilot को आज कबूतर ले जाना चाहिए, लेकिन कल के मोर की गारंटी लेना भी जरूरी है। दुनिया भर को गारंटी देने वाली कांग्रेस अपने ही नेताओं को गाजर दिखाकर काम करवाती है, फिर कोटरी हावी हो जाती है और अपना बंदा बिठाकर मलाई खाती है। बट टैलेंट के कोई कितना ही दिन तक रोक सकता है। सितंबर के 97 वसंत को देखने तैयारी करेंगे, सूर्य की तरह चमकेंगे। मने की सूर्य ने सचिन को सपोर्ट दे रखा है। बताने की जरूरत नहीं है कि सूर्य कौन है, जातक से उसका क्या रिश्ता है, और अगर एक बार Pilot सिस्टम में आ जाए तो फिर ashok gehlot कौन है, इस पर सभी ग्रह मौन है। लेकिन सचिन का गुरु जरा कमजोर है, अपनी बुद्धि से चलना होगा। ग्रह बता रहे हैं कि डिप्टी सीएम तो एक्सपेक्ट करेंगे नहीं, लिहाजा कैंपेन कमेटी का चेयरमैन बनाया जा सकता है।
कड़ाई से सौदा किया तो महासचिव का दर्जा भी दे दिया जा सकता है। बट पद मिलने पर अपने आसपास राहु, केतु और मंगल से भी बचना होगा। ये दिसंबर का चुनाव संघर्षपूर्ण बनेगा, लेकिन बच्चू अगर ये निकाल ले गए तो 2025 में शनि की महादशा और बृहस्पति की अंतरदशा में मनचाही गद्दी पा जाएंगे। धीरज, मेहनत, चतुराई से बुधायित हो योग और गज केसरी योग दौड़े चले आएंगे। दरअसल गहलोत का गेम 24 Akbar Road की चाल और Pilot का हाल देख हमारी तरह ज्योतिष का आज्ञानी भी कह सकता है कि जातक के अच्छे दिन आने वाले हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। धन्यवाद।